इस हमले में बारा बच्चों की मौत हो गई थी ये सभी बच्चे वहां मैदान में फुटबॉल खेल रहे थे वहीं दूसरी तरफ इस हमले में चवालिस से ज्यादा लोग घायल भी हुए थे हाला कि हिजगुला ने इस हमले से इंकार करते हुए ये कहा था कि ये धमाका इस्राइल के एर डिफेंस सिस्टम आयरें डोम की इंटरसेप्टर मिसाइल फेल होने की वज़ा से हुआ था और इस हमले के बाद इसराइली प्रधान मंत्री बेंजमिन नितिन्याहु ने हिजगुला के सामने डंके की चोट पर कह दिया था कि वो इसका बदलाल लेकर रहेंगे और वो इतना कठोर होगा जिसे हिजगुला कभी भुला नहीं पाएगा और अब इसी कड़ी में इसराइल ने लेबनान की राजधानी बेरूत के दक्षणी इलाके में एक बड़ा हवाई हमला किया है हिजगुला ने इस हमले में ड्रोन का इस्तेमाल किया है इसराइली सेना का कहना है कि उसने इस हमले में हिजगुला के कमांडर फुआज शुक्र को निशाना बनाया है जो मजदल शम्स हमले का मास्टर माइंड था IDF के मुताबिक शुक्र हिजगुला प्रमुग हसन नसरला का सलाकार है जो साल 1983 में बेरूत में अमेरिकी मेरीन कॉप्स बैरिक्स पर बंबारी करने का आरोपी है इसको लेकर अमेरिका का कहना है कि इस हमले में उसके 241 नौसैनिकों की जान चली गई थी और इसके बाद अमेरिका ने शुक्र पर 50 लाक अमेरिकी डॉलर का इनाम रखा था अमेरिका का कहना है कि शुक्र हिजगुला की जिहाद काउंसल का प्रमुख है जो हिजगुला की एक एहम सैन निशाखा है लेकिन बड़ी बात यह है कि आईडियफ के इस हमले में फुआज शुक्र मारा गया या फिर जीवित है इस बात की पुष्टी नहीं हुई है लेकिन बेरूत में दो सीनियर सुरक्षा सूत्रों ने न्यूज एजंसी रॉइटर्स को बताया कि शुक्र इस हमले में जिन्दा बच गया है वहीं इस हमले को लेकर लेबनान की न्यूज एजंसी अलमयादीन का कहना है कि आईडियफ के इस हमले में तीन लोगों की जान चली गई है जबकि दस से ज्यादा लोग घायल हो गए है अलमयादीन के मताबिक ये हमला बेरूद के हैरत हरेक इक्षिन का लिवा आपको बता दे कि अभी तक इसराइल बेरूद के इस इस लाके पर हमला करने से परहिज़ कर रहा था और इससे पहले दो जनवरी 2024 को आईडियफ ने यहां पर एक हवाई हमला किया था जिसमें लेबनान में हमास के टॉप कमांडर साले अल अरोरी और अन्य अधिकारियों की मौत हो गई थी